नमस्कार दोस्तों, आपने इस फूल के बारे में सुना ही होगा। यह मंदिरों में चढ़ाए जाने वाला फूल है। यह पौधा दिखने में बहुत साधारण सा है, लेकिन संपूर्ण औषधि गुणों से भरपूर होता है। इसके इस्तेमाल से कई तरह के रोग ठीक किए जा सकते हैं और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि यह पौधा बहुत आसानी से सभी जगह पे मिल जाता है। शायद आप यह जानना चाहोगे कि इस पौधे का नाम सदाबहार क्यों रखा गया। इससे सदाबहार पौधा इसलिए रखा गया, इसका नाम इसलिए इसे कहा जाता है क्योंकि यह पौधा साल के बारह महीने फूल देता है, इसलिए इसे बारहमासी सदापुष्पा और नयनतारा के नाम से भी जाना जाता है। सदाबहार का पौधा ऐसा पौधा है जो आसानी से सभी जगहों पे उगाया जा सकता है। यह छोटी झाड़ी के रूप में होता है, इसलिए आप इसे छोटे गमले में भी लगा सकते हैं। इसके पत्ते लंबे, अंडाकार और चिकने होते हैं। सदाबहार के फूल पांच पंखुड़ी वाला सफ़ेद, गुलाबी और जामुनी कलर के होते हैं। इस और इसके फल एक फली के जैसे होते हैं। यह तो दोस्तों यह पौधों की समान जानकारी और पहचान की बात हो गई। चलिए आप सदाबहार के औषधि गुणों के बारे में बताते हैं। दोस्तों, सदाबहार डायबिटीज़ में बहुत ही लाभकारी होता है। डायबिटीज़ के मरीजों को सदाबहार के फूल और टहनी को तोड़ कर मिक्सी में पीस कर इसका रस निकाल लें। अब इस रस का खाली पेट सेवन करें और बचे हुए मटेरियल को भी आप खाने से पहले खाली पेट चटनी बनाकर खा सकते हैं। चटनी बनाने के लिए आप इसमें थोड़ी सी मिर्ची और सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों, कैंसर में सदाबहार बेहद लाभकारी होता है। दोस्तों, कैंसर होने पर रोगी को इसके पत्ते की चटनी बनाकर सुबह शौच के बाद खाली पेट खिलाए, जिससे रोगी की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाएगी और रोग को फैलने और फैलाने वाली कोशिकाओं को धीरे-धीरे नष्ट भी होने लगेंगी, जिससे रोगी को बहुत आराम मिलेगा और उसके जीवन की अवधि भी बढ़ जाएगी। तो रक्तचाप को भी दोस्तों सदाबहार का पौधा नियंत्रित करता है। यदि आपके घर में या आपको ब्लड प्रेशर की समस्या है और आप दवाई खा खा परेशान हो गए हैं तो आप आपको कुछ घरेलू उपाय करने चाहिए। जैसे यदि आपके पास सदाबहार का पौधा है तो आप एक पौधे की जड़ को निकाल कर सुबह खाली पेट ब्रश करने के बाद जड़ को दांतों से चबा चबा कर रस निकाल कर चूसते जाएं। ऐसा आपको पंद्रह दिनों तक करना है, आपको निश्चित रूप से बहुत ही आराम मिलेगा। दोस्तों, फोड़े फुंसी और घाव को भी सदाबहार का पौधा ठीक करता है। यदि आपको फोड़े फुंसी या घाव हैं तो आप इसके पत्तों को कुचल कर लेप बनाकर और फिर घाव वाले स्थान पर लगा दें, जिससे घाव जल्दी सूख जाएगा और घाव की जगह जल्दी भर जाएगी। यदि आपको फोड़े फुंसी हैं और वह पक नहीं रहे हैं तो आप इसके पत्ते और टहनी को कुचल कर मतलब मिक्सर में कूच के या कुछ करके नारियल का तेल मिलाकर फोड़े फुंसी वाले स्थान पर लगाते हैं तो इससे जल्द ही पक जाएगा फोड़ा फुंसी और मवाद भी बाहर निकल जाएगा और घाव जल्दी सूख जाएगा। दोस्तों, खाज खुजली को घर में अगर है आपके तो इस सदाबहार पौधे से आप ठीक कर सकते हैं। यदि आपको बहुत पुरानी खुजली है तो आप इसके पत्तों का लेप बनाकर खाज के स्थान पर लगाएं। इसका लेप आप दिन में दो बार लगाएं। ऐसा करने से आपको खुजली बंद हो जाएगा और जो है साथ ही साथ खाज भी जल्दी जल्दी साफ हो जाएगी। यदि आपको अभी खाज खुजली हुई है तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। दोस्तों, मुँहासे ठीक करने में भी दोस्तों बहुत ही उपयोगी है सदाबहार। आप मुहासों से परेशान हैं, आप बहुत सारे साबुन, क्रीम, फेस वाश और अलग-अलग तरह के कॉस्मेटिक चीज़ों को यूज करके परेशान हो गए हैं, लेकिन कोई भी असर नहीं पड़ रहा है, तो आप अपनाएं यह घरेलू नुस्खा। आज ही दोस्तों आप बस सदाबहार के फूल और पत्ते को पीसकर चुटकी हल्दी मिलाकर एक चुटकी उसमें मुहासे वाले जो है जगह पर दिन में दो बार लगाएं। ऐसा करने से आपके चेहरे पर मुहासे बहुत जल्दी साफ हो जाएंगे, आपकी त्वचा चिकनी और चमकदार हो जाएगी। और दोस्तों आप बताते हैं इसका बहुत बड़ा लाभ। बवासीर को दोस्तों जो है होने पर सदाबहार बहुत बढ़िया जो है इस्तेमाल करता है, मतलब बहुत जल्दी इलाज करता है। यदि आपको बवासीर है और आप किसी को नहीं बता पा रहे हैं तो आप रात के समय इसके पत्तों को पीस कर सोने से पहले बवासीर के स्थान पर लगा लें। यदि सुबह और शाम दोनों समय दूर किया जाता था। तो ये सब थे दोस्तों बवासीर के जो है महत्वपूर्ण जो है बहुत बढ़िया लाभ। अगर आपको भी यह वीडियो बढ़िया लगी तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, जिससे कि वो भी अगर उनके घर पर सदाबहार का पौधा है तो उसका लाभ ले सकते हैं। और अगर आपके पास सदाबहार का पौधा नहीं है तो आप उसको ज़रूर लगाइए और आप इसका लाभ ज़रूर लीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक ऐसी ही हेल्थ से जुड़ी जानकारी लेकर। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए दोस्तों।